Australia study visa की बात करें तो Regional Area को लेकर बहुत सारे सवाल हैं स्टूडेंट्स के कि अगर हम Regional Area की तरफ Apply करने के बारे में सोचते हैं तो फंड्स को लेकर किस तरह के बेनिफिट्स हमें कुछ मिल सकते हैं, कोर्सेज किस तरह के हमें मिलेंगे, क्या हमें आगे चलकर PR को लेकर भी कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे। तो आपके ये सभी सवालों को हमने आज की वीडियो में शामिल किया है। आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो से आपको मिलने जा रहे हैं कि Regional Area के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, किस तरह के रिजल्ट्स देखे जा रहे हैं और क्यों आपको Regional Area को चूज करना चाहिए अगर आप Australia study visa के बारे में सोच रहे हैं। स्वागत है आप सभी का, मैं हूं हरजोत कौर। डिटेल में ये पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे Navigators Overseas से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम।
नमस्कार, सत श्री अकाल सबको।
तो मैम ज़रूर बताइए स्टूडेंट्स को Regional Area के बारे में, पहले तो आप ज़रूर स्टूडेंट्स को अवेयर कर रही है कि क्या आज के टाइम में Regional Area चूज़ करना एक अच्छी ऑप्शन हम मान सकते हैं और अगर कोई स्टूडेंट Regional Area की तरफ बढ़ता है तो किस किस तरह के बेनिफिट्स, जैसे कि मैंने शुरुआत में बात की फंड्स को लेकर, कोर्सेज को लेकर या PR को लेकर क्या क्या बेनिफिट्स भी उन्हें मिल सकते हैं।
हरजोत देखो, कोई भी स्टूडेंट ऑल ओवर वर्ल्ड जब वो बड़ी सिटीज़ में जाते हैं तो वो बहुत एक्सपेंसिव होती हैं, और वो ही अगर हम थोड़ा सा उससे 50-100 किलोमीटर 200 किलोमीटर दूर जाते हैं तो वो Regional Area कहलाता है। ठीक है, अब Australia एरिया वाइज इंडिया से 3 टाइम्स है, उनके पास लैंड एरिया बहुत है, इसीलिए हमारे बच्चे Australia को फर्स्ट ऑप्शन इस टाइम रख के चल रहे हैं, क्योंकि उनको दिख रहा है कि आने वाला टाइम Australia का बहुत प्रोग्रेसिव है, क्योंकि उनके किसी भी कंट्री में प्रोग्रेस के लिए उनके पास सब कुछ होना चाहिए। उनके पास लैंड है, मिनरल्स है, एग्रीकल्चर है, मतलब सब कुछ है जो एक कंट्री को के पास चाहिए। खाली जो कमी है वो मैन पावर की है। अब सिटी में तो हर बच्चा चला गया, जाके क्या हुआ, हाउसिंग कॉस्ट बिल्कुल बहुत एक्सपेंसिव हो गई है। मतलब सिटीज़ में हाउसिंग आजकल अफोर्ड करना बहुत मुश्किल है। अब Regional Area का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होता है कि एक तो बच्चा जब वहाँ पे जाके अपने सेटल होता है, कोर्स कंप्लीट करता है, तो उस टाइम उसको अकोमोडेशन बहुत चीप मिलती है। स्कॉलरशिप यूनिवर्सिटियाँ बहुत ज़्यादा देती हैं क्योंकि वो वो भी Regional Area प्रमोट करती हैं। और जो Regional Area की गवर्नमेंट है, जैसे वेस्टर्न Australia की गवर्नमेंट अलग होगी, साउथ Australia की अलग होगी, एनएसडब्ल्यू की अलग होगी, तो ये गवर्नमेंट्स भी जो हैं प्रमोट करती हैं, वो इनविटेशन देती हैं स्टूडेंट्स को स्टडीज़ कंप्लीट होने के बाद सेटल होने के लिए मौका भी देती हैं। तो स्टेट नॉमिनेशन उसको कहा जाता है। तो बहुत सारे बच्चों को पढ़ाई करते करते जैसे अगर वो वहाँ पे जॉब ऑप्ट करना चाहते हैं तो और सेटल होना चाहते हैं तो वो स्टेट नॉमिनेशन के थ्रू ऑप्ट कर सकते हैं। अब और क्या बेनिफिट होते हैं कि स्टूडेंट को एक जैसे सिटी वाले माहौल में अगर बच्चा के बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं मेट्रो सिटी में बच्चा जा रहा है, जैसे मेलबर्न जा रहा है या सिडनी जा रहा है, तो उसकी यूनिवर्सिटी फ़ीस तो है ही है, अकोमोडेशन कॉस्ट ज़्यादा है, तो उसको मीटअप करने के लिए हो सकता है कि वो बच्चा जो है यहाँ से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल फैमिली का नहीं है, एक एवरेज फैमिली का बच्चा है, जो अपनी कॉस्ट निकालने के लिए वो मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। वहीं अगर ये Regional Area में जा रहा है तो इसको अकोमोडेशन कॉस्ट हाफ से भी कम पड़ रही है, तो फिर इस पे वर्क प्रेशर कम है और इसका जो ध्यान है वो पूरा पढ़ाई में लगता है। अब अगर ये वर्क पे ज़्यादा ध्यान देगा तो ये पढ़ाई में जो इसकी असाइनमेंट्स हैं या जो भी आगे इसका सिस्टम है उसमें ये फेल हो सकता है। अगर फेल होगा फिर यूनिवर्सिटी को इसको दोबारा पैसे देने हैं उस सब्जेक्ट को क्लियर करने के लिए, फिर से Admission उस सब्जेक्ट के लिए लेनी है। तो अगर इसको पूरा अच्छे से टाइम स्टूडेंट को अपने लिए मिल रहा है और वो असाइनमेंट में अच्छे से टाइम निकाल के असाइनमेंट बना पा रहा है तो वो फेल नहीं हो रहा है। तो वो देखिए कि यूनिवर्सिटी का भी उसको पैसा जो भरना है सिटी में उसका भी प्रेशर पड़ रहा है, अकोमोडेशन का भी प्रेशर पड़ रहा है, और Regional Area में जाने के बाद इसके ये सारे प्रेशर कम हो गए और गवर्नमेंट का जो है इनविटेशन मिलता है। और लेकिन बच्चा जो कोर्स ऑप्ट करे, हर जगह आप देखिए इंजीनियरिंग की बहुत डिमांड है, हेल्थ की बहुत डिमांड है, तो उस एरिया की स्किल ऑक्यूपेशन लिस्ट और कंपनीज की जॉब देख के वो करे अप्लाई। क्योंकि अभी तो हाई कमीशन का भी कहना है कि हमें जो मैन पावर शॉर्टेज है, अगर वो कोर्स में हो और आप वहाँ पे सेटल होना चाहते हो तो we don't have any objection. जो मैं डाटा पढ़ रही थी Australia का कि वहाँ जाके बच्चे जब एक्चुअल में जो बच्चे वहाँ पे सेटल होते हैं तो वो जो स्किल की जो डिमांड है उस डिमांड को शायद ट्वेंटी परसेंट ही पूरा कर पाते हैं।
जी।
तो Australia में जो एक्चुअल में डिमांड है स्किल की वो पूरी नहीं हो पा रही है। इसलिए और स्टूडेंट कहता है कि मेरे को अगर जॉब नहीं मिली, जॉब हंड्रेड वन परसेंट मिलेगी अगर आपके स्किल वही हैं जो वहाँ की जॉब शॉर्टेज है या वर्ल्ड में जो जॉब शॉर्टेज है।
जी।
अगर आप वो कोर्सेज करोगे तो आप कभी भी जॉबलेस नहीं रहोगे। और जॉबलेस की भी बात अलग है, आप अच्छी सैलरी में काम करोगे, उनसे भी डबल सैलरी में काम करोगे, लेकिन कोर्स आपका अच्छा होना चाहिए। Regional Area के जो बेनिफिट है, पीस ऑफ माइंड है, कम फीस होगी, और आपके अकोमोडेशन कॉस्ट कम होगी, स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होंगी, सेटलमेंट ऑप्शन ज़्यादा होएगी।
जी, तो ढेर सारे फ़ायदों के साथ आप भी Regional Area की ऑप्शन के साथ आगे ज़रूर बढ़ सकते हैं, लेकिन आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली आपको कहाँ जाना चाहिए, किस तरह कोर्सेज के साथ आगे जाना चाहिए या फिर किस तरह की स्कॉलरशिप्स आपको मिल सकती है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स का फ़ायदा ज़रूर ले सकें। तो उसके लिए स्क्रीन पर लगातार नंबर डिस्प्ले है, इस पर कॉल कीजिए, पूरी जानकारी लीजिए या फिर Navigators Overseas के चंडीगढ़ ऑफिस में विजिट कीजिए, अपने डॉक्यूमेंट ज़रूर साथ लेकर आइए ताकि असेसमेंट करके पूरी तरह से जांच परख के आपको सही ऑप्शन जो है गाइड की जा सके। बहुत बहुत थैंक्स मैम, आपने आज ढेर सारे फायदे जो है स्टूडेंट्स को बताए हैं Regional Area को लेकर। कई तरह के सवाल हमारे पास लगातार स्टूडेंट्स के आ रहे थे। आई होप स्टूडेंट्स को काफ़ी कुछ नया ज़रूर जानने को मिला है। और भी कोई सवाल हो आपका तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन के ज़रिए भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आगे भी हम इसी तरह से स्टूडेंट्स के लिए और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.